नमस्कार दोस्तों तो आज मैं आप लोगों को दिखाना जा रहा हूं कि Pulsar R S two hundred की ये जो टैंक का लॉक है और इसके साथ में मतलब इससे पूरा जो लॉक सेट आता है, जो आर एस टू हंड्रेड और एन एस टू हंड्रेड में जो भी लॉक सेट जो आता है, जो इसमें लगता है, वो उसको मैं आज चेंज करने जा रहा हूँ। तो बने रहे पूरी वीडियो में और आपको दिखाते हैं कि किस तरह से ये लॉक पूरा का पूरा मैं चेंज करता हूँ। और मैं आप लोगों का एवरी सिंगल डिटेल में पूरा विस्तृत रूप में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हाँ इसमें क्या क्या करना है, क्या नहीं करना, एवरीथिंग मैं बताऊंगा। सो ये पैकेज आप जो देख रहे हैं ये है आर एस टू हंड्रेड का लॉक सेट। मैंने Bajaj में से ख़रीद के लाया हूँ इसको और इसमें ये सब आता है, जिसमें हो गया ये टैंक लॉक, इसके साथ टैंक लॉक के साथ आता है। इसमें यह हो गया इग्निशन का स्विच जो कि ऑन ऑफ करते हैं इसको, वो आ गया। और एक आता है सीट का लॉक जो कि इस पन्नी में है, मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ये रहा, ये है एक टैंक, सॉरी ये सीट का लॉक है जो सीट खुलता है इससे, वो हो गया। और ये हो गया इग्निशन का, ये हो गया टैंकी का। तो इतना आता है इस बॉक्स में। और इस बॉक्स का प्राइस है सोलह सौ इक्यानवे रुपये, सोलह सौ इक्यानवे रुपये, ऑलमोस्ट सत्रह सौ रुपये मुझे पड़ा है इस बॉक्स का। तो फिर इसको स्टार्ट करता है, इस स्टार्ट करते हैं खोलने के लिए। तो देखिए मैंने पहले इसमें कार्बन फाइबर जैसा एक स्टिकर चिपका रखा था, पहले उसको निकालना होगा ताकि मुझे वो जो स्क्रू वगैरह है, लंकी का जो नट है वो मुझे विजिबल हो। तो देख सकते हैं इसके अंदर में ये स्क्रू, सॉरी स्क्रू बोल रहा हूँ, ये नट था इसके अंदर में, कार्बन फाइबर स्टिकर के अंदर में ये नट था। सो इस तरह से मैं इसको निकाल दिया हूँ। तब ये सारा स्टिकर निकालने के बाद हम ये टैंकी खोलने के प्रोसेस में लग गए हैं। तो इसमें एलंकी से ये, ये जो टैंक कैप का जो ये छः नट है वो एलंकी से खुलता है। तो इस तरह से हम ये एलंकी से ये नट वगैरह खोल रहे हैं। तो अभी आप देख रहे हैं सारा नट खुल गया, पर प्रॉब्लम ये आ गई कि इसके लिए अब हमें टैंक खोलना होगा, क्योंकि ये जो लॉक है ये इतनी आसानी से बाहर आने वाला नहीं था। इस ये जो होल था ये छोटा पड़ रहा था, इसलिए हमें ये सारी नट्स वगैरह खोलनी होगी और फिर जाके हमको ये टैंक का कवर निकालना होगा, जो कि बेसिकली ये प्लास्टिक का पार्ट्स है और ऊपर ऊपर के टैंक अंदर होता है। तो ये वाला पार्ट हमें पहले खोलना होगा। तो ये खोलने के लिए ये सब नट हमको खोलना होगा सबसे पहले।
फिर सारा नट खोलने के बाद हमको इस तरह से एकदम सेफली इसको पीछे की तरफ पुश करना होता है, थोड़ा ऊपर उठा कर और पीछे की तरफ पुश करना होता है और ये आसानी से ये बाहर आ जाता है। तो फिर ये अब देख सकते हैं, अब ये निकलने के लिए रेडी है। अब आप सोच रहे हो कि मैं ये नट क्यों खोल रहा हूँ। मैं ये नट खोल नहीं रहा, पहले से ही खुला हुआ था या थोड़ा सा लूज़ हो गया था, पता नहीं क्या हुआ था, पर ये दोनों नट पहले से ही लूज़ था। शायद मैं जब पिछली बार सर्विसिंग करवाने गया होऊंगा ना, तो उस टाइम पे ये खुला रह गया होगा। फिर थोड़ी सी गंदगी थी, थोड़ा सा जंग वंग का लक्षण दिख रहा था, तो मैं ये टैंक वगैरह सब कुछ मैं यहाँ पे पूछ दिया और फिर उसके बाद ये नया वाला लॉक हमने लगाना स्टार्ट किया। जो ये कसे जा रहे हैं ये बहुत ज़ोर से नहीं कसना, जितना हैंड टाइट हो सके बस उतना ही करना है। ऐसे पूरा दम लगा के इसको कसना नहीं है, जितना तक हैंड से टाइट हो सके बस उतना ही टाइट करना है। ज़्यादा टाइट करने से ये टूटने का चांस हो जाएगा, इसीलिए बस इतना ही हमको टाइट करना है जितना हाथ से हो सके। फिर हम टेस्ट कर लेते हैं कि ये टैंकी अच्छे से खुल पाता है या नहीं। तो हाँ, ये इसी बाइक के लिए था। वैसे क्या होता है कि आजकल में एक एन एस टू हंड्रेड का जो लॉक सेट आता है ए बी एस वाला, वो भी आता है। मतलब ऐसे अब समझ लीजिए कि अब आर एस में और एन एस में लगता तो एक ही टैंक लॉक है, पर अब दो टाइप्स का टैंक लॉक आने लग गया है, जो कि एन एस टू हंड्रेड में एक लंबा वाला आता है और एक जो पहले आता था वो आर एस में भी लगता है और एन एस में भी लगता है। वो पहले वाला था। आजकल जो N S A B S with F I R है उसमें अलग किस्म का ये टैंक लॉक लगता है। सो हमने अभी कसना स्टार्ट कर दिया, फिर हमने ये लगा दिया है। उसके बाद हम इस तरह से इसको कसना स्टार्ट कर दिए हैं।
देख ही रहे जितना नट हमने पहले खोला था वो सारा का सारा हम नट कस रहे हैं इस बाइक में। तो देखिए इस तरह से ये टैंक का लॉक तो लग गया, अब रह गया ये वाला लॉक जो कि आगे में इग्निशन का लॉक बोलते हैं, ये रह गया। इसको खोलने के लिए हमें यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे दोनों साइड में एक एक नट होता है, जो कि हमें इस वक्त मेरे पास है नहीं। मैं ये अभी तक ये काम खुद से कर रहा था तो ये नट मुझसे नहीं खुलेगा, तो इसके लिए इससे हमें गैरेज में लेके जाना होगा। और नेक्स्ट टाइम जब मैं ये गैरेज में लेके जाके इसका जो ये लॉक है वो चेंज करवाऊँगा, फिर मैं वो वीडियो भी डाल दूँगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसे ही हम इंटरेस्टिंग वीडियोस वगैरह, कितना प्राइस, सब कुछ हम डिटेल में पोस्ट करते रहेंगे। तो मैं आया था गैरेज में अपने बाइक का इंजन ऑयल चेंज करवाने, तो मैंने मैं वो क्या बोलते हैं इसको, इग्निशन जो की लगता है वो मैं लेके आया था। तो मैंने भैया को बोला कि भैया वो भी लगा दीजिए, तो भैया इस तरह से लग, लगा रहे हैं। सो हो गया हमारा काम। और आप अच्छा हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर ले और वीडियोज़ लाइक कर दे, और आप कमेंट करके बता सकते हैं कि वीडियोज़ कैसी लगी। अच्छी लगी तो बता दीजिएगा और नहीं अच्छी लगी फिर भी बता दीजिएगा क्या अच्छा नहीं लगा। मैं नेक्स्ट नेक्स्ट टाइम मैं उसको सुधारूंगा। सो कीप वॉचिंग। ये है पुराना वाला और नया वाला लग चुका है भैया, क्या बोलते हैं उसको, स्क्रू वगैरह टाइट करने में लगे हुए हैं।